वाड़ी थाना क्षेत्र के काटोल बाईपास चौक टर्निंग वाड़ी से वाड़ी नब की एक महिला सफाई कर्मी रास्ते से जा रही थी, तभी ट्रक की चपेट में आने से उसकी मौके पर मौत हो गई। मिली जानकारी के अनुसार शनिवार को मृतक की पहचान वाड़ी नगर परिषद की महिला सफाई कर्मी शालू रायशिदाम के रूप में हुई है। बताया जाता है कि मृतक शालू आज नब से दत्तवाड़ी चौक की सफाई के लिए ड्यूटी पर थी। विकास नागर जब नगर परिषद में शामिल होने के लिए जा रहे थे, तभी अमरावती रोड पर nagpur जाते समय एक ट्रक ने उन्हें टक्कर मार दी। इससे ट्रक के पहिए उसके सिर से उतर गए और वह सिर में जा लगी। एक अन्य महिला घायल हो गई। आरोपी ट्रक चालक मौके से फरार हो गया। सूचना मिलते ही वाड़ी पुलिस और MIDC यातायात विभाग मौके पर पहुंचे। गिट्टीखदान पुलिस मौके पर पहुंची। घटना की जांच की गई और उसे पोस्टमार्टम के लिए सरकारी अस्पताल भेजा गया। मौके पर MIDC परिवहन विभाग के PI Rajendra पाठक, वाड़ी थाना की PI Lalita Todase, API Dnyaneshwar Dhawale, DB प्रभारी साजिद अहमद समेत अन्य पुलिसकर्मी मौजूद थे। PWD पिछले एक साल से काटोल बाईपास चौक टर्निंग पर सड़क का निर्माण करा रहा है। 6 माह पूर्व सुबह इसी स्थान पर ट्रक की चपेट में आने से एक युवक की हादसे में मौत हो गई थी। फिर भी लोक निर्माण विभाग की आंख नहीं खुली। नागरिकों ने मांग की है कि निर्माण कार्य अविलंब पूरा किया जाए और चौक पर सिग्नल लगाया जाए। BCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।